दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं pm kisan samman nidhi yojana के बारे में। तो फ्रेंड pm kisan samman nidhi yojana का बारहवां किस्त बहुत सारे किसानों का आ चुका था, लेकिन फ्रेंड तेरहवें किस्त का बहुत सारे किसानों को इंतजार था। तो फ्रेंड इसके पहले मैंने video बनाया था कि सत्ताईस फरवरी को आपका तेरहवां किस्त का पैसा आने वाला है सभी किसानों का। तो फ्रेंड इस video में आपको दिखाने वाला हूं कि मेरा जो तेरहवां किस्त है वो आ चुका है, और अगर आपका भी बारहवां किस्त आ चुका है तो तेरहवां किस्त आप कैसे चेक कर सकते हैं, आपका आया है या नहीं आया, पूरा डिटेल में बताऊंगा और यहाँ पे लाइव प्रूफ भी दिखाऊंगा कि मेरा आ चुका है। तो फ्रेंड देख सकते हैं मैं pm kisan samman nidhi yojana के पोर्टल पे आ चुका हूं और यहां पे pm kisan samman nidhi yojana के पोर्टल पर भी अपडेट हो चुका है। देख सकते हैं लिख रहा है यहाँ पे honourable prime minister will release the thirteenth installment of the PM Kisan scheme on twenty seven February और यहाँ पे दो हज़ार तेईस। और यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है, टाइम भी लिख रहा है कि तीन बजे वहां से उन्होंने पेमेंट को भेज दिया है। तो फ्रेंड यहाँ पर सीधा सीधा देख सकते हैं लिख रहा है कि तेरहवां किस्त जो है वो सत्ताईस फरवरी को तीन बजे वहां से रिलीज कर दिया गया, मतलब सभी के अकाउंट में पैसे भेज दिए गए हैं। तो फ्रेंड इसके पहले बहुत सारे लोग अपना चेक किए होंगे दिन में कि हमारा स्टेटस में अभी कुछ नहीं दिखा रहा है, तो हम मतलब हमारे अकाउंट में पैसे आए हैं या नहीं आए हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं अपना स्टेटस भी चेक करके दिखा रहा हूँ कि मेरे स्टेटस में क्या शो हो रहा है। तो यहाँ पे बेनिफिशियरी स्टेटस पे क्लिक करके और यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के आप यहाँ पे गेट डाटा पे क्लिक करेंगे कैप्चा डाल के, तो आपका स्टेटस शो हो जाएगा। अगर आपका मोबाइल नंबर नहीं लिंक है तो आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त कर सकते हैं। इसका लिंक अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मालूम है तो कैसे प्राप्त करना है, इसका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से क्लिक करके वो वाला video आप देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो यहां पर आप अपना मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के आपको गेट डाटा पे क्लिक कर देना होगा कैप्चा डाल के। और गेट डाटा पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं हमारा कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है, उसको मैंने हाइड करके रखा। और यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारहवां किस्त और बारहवां किस्त। बारहवां किस्त तो हमारा पहले ही आ चुका था, लेकिन यहाँ पे तेरहवां किस्त का अभी पैसा यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। बट एक चीज है, यहाँ पे तेरहवां किस्त यहाँ पे लिख दे रहा है, देख सकते हैं थर्टींथ इंस्टॉलमेंट। इसके पहले आप अपना बेनिफिशियरी स्टेटस चेक किए होंगे तो यहाँ पे थर्टींथ इंस्टॉलमेंट नहीं लिखा होगा, लेकिन फ्रेंड यहाँ पे एक चीज है कि यहाँ पे थर्टींथ इंस्टॉलमेंट लिख रहा है, बट यहाँ पे पैसा अपडेट नहीं हुआ है और मेरे बैंक अकाउंट में पैसे आ चुके हैं। चलिए मैं आपको लाइव प्रूफ भी दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं मैं अपना स्क्रीनशॉट यहाँ पे रख दिया हूँ, देख सकते हैं लिख रहा है your account has been created with यहाँ पे दो हजार रुपये for pm kisan scheme on सत्ताईस दो दो हजार तेईस को और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के, तो हमारे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के अकाउंट में दो हजार रुपये pm kisan samman nidhi yojana का पैसा आ चुका है। और डेट भी आप देख सकते हैं सत्ताईस दो दो हजार तेईस को हमारे बैंक अकाउंट में पैसे आए हैं। और मैं आपको टाइम भी दिखा बता दूंगा कि किस टाइम आए हैं। तो, तो फ्रेंड मेरे मोबाइल में जो एसएमएस आया है वो सात बज के संतावन मिनट पे क्रेडिट का मैसेज आया है। और उसके बाद मैं एम पासबुक अपना चेक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके बाद मैंने अपना यम पासबुक चेक किया तो यम पासबुक में देख सकते हैं सत्ताईस दो दो हज़ार तेईस को दो हजार रुपये क्रेडिट हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे किस्त भी लिख रहा है कि कौन से किस्त का पैसा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे लिख रहा है pm kisan बेनिफिशियरी Installment और यहाँ पे थर्टींथ लिख रहा है, मतलब तेरह तेरहवां किस्त का पैसा हमारा आ चुका है। देख सकते हैं यहाँ पे सीधा सीधा कि दो हजार रुपये आ चुके हैं। बट अगर आप बेनिफिशियरी स्टेटस अगर आप चेक करते होंगे तो बेनिफिशियरी स्टेटस में कुछ शो नहीं कर रहा है, बट यहाँ पे थर्टींथ Installment लिख रहा है। तो मतलब यहाँ पे एक दो दिन में अपडेट हो जाएगा। अगर आप अपना स्टेटस चेक करके पता लगा रहे हैं कि हमारा पैसा आया है नहीं आया, तो आप यहाँ से नहीं चेक करिए, एक से दो दिन में आपका यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। इसके बजाय आप अपना अकाउंट चेक करिए कि आपके अकाउंट में पैसे आए हैं या नहीं आए हैं। अगर नहीं आया तो मेरा पिछला video देखिएगा कि किस कारण की वजह से आपका पैसा नहीं आया है। तो फ्रेंड I hope कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलता है अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।